उत्तरप्रदेश के संतकभीर नगर चिले में अभी हाल ही में एक खैरान कर देने वाला मामला सामने आया जानकारी के अनुसार चिले के ग्राम पच्रा थाना धन घटा के पास इकबालक का शव बरामत हुआ जिसके बाद इलाके में संसनी फैल गई मर्तक की पहचान आदर्स पास्वान के रूप में हुई पुलिस अधिक्षक श्री आकास तोमर के निर्देशन और अपर पुलिस अधिक्षक के परिवेक्षण में घटना के अनावरन के लिए टीम गठित की गई वहीं पुलिस को इस मामले में बड़ी सवलता हाथ लगी इस मामले में पुलिस ने अभ्यूक्त राकेश और कविता को उनके घर से गिरफतार कर लिया जिसके बाद पूरे मामले से परदा उट गया दोनों ने अपना गुना स्विकार कर लिया है महीं अभ्यूक्त की निशान देही पर घटना में प्रियूक्त मोटर साइकल और तीन मोबाइल फोन भी बरामत कर लिये गए है जनपत संद कवी नगर के पुलिस अधीक्षक श्री आकास थोमन ने बताया कि मरतक बालक की मा और उसके फूफा का अवैस संबन्थ था जिसे मासूम ने देख लिया था इसी बात को छुपाने के लिए दोनों ने मिलकर बच्चे की मौत की साजिस रची और मासूम के तावीश से ही उसकी गला घुट कर हध्या कर दी गए जिसमें हमने पुलिस को 25,000 रुपे के नाम की खुशना करिए उस बात में ये बहुत ही शौकिंग तथे इसमें निकल के आए हैं कि छे बच्चे का जो बच्चा था उसकी मर्डर की प्लानिंग में और मर्डर करने में उसी की मां का और लड़के के फूफा का इन्वाल्मेंट था बात इस तरह से हुई कि लड़की जो बच्चा था उसके फादर मुंबई में रहते हैं नौकरी करते हैं और जो डिसीज्ड है उसकी मां का और लड़के के फूफा का अवय संबंध हो गए जो लड़के ने देख लिया था इस बात पर चूंकि पती को ये ना बता दें इसा बचने के लिए इनोंगे ने मर्डर की साज़िश रची Special Desk, जन्मत News